हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए bsc agriculture 3rd semester के एक विषय crop production And Technology first का खरीफ क्रॉप दोस्तों जो है उसका मैं फर्स्ट टॉपिक जो है दोस्तों rice, उसको मैं कराने वाला हूँ, जिसको दोस्तों मैं दो पार्ट में कराऊंगा, अभी आगे आप लोगों को बताता हूँ। तो उसमें दोस्तों क्या-क्या पढ़ना है, उसमें दोस्तों पढ़ना है origin, geographical distribution, economic importance, soil and climate requirement, variety, cultural practices and yield of kharif crop of rice. मतलब दोस्तों rice का ऑरिजिन क्या है, जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है, सॉइल एंड क्लाइमेट रिक्वायरमेंट क्या है, वैरायटी क्या है, कल्चर प्रैक्टिस और जो यील्ड खरीफ क्रॉप है उसके बारे में हमें पढ़ना है। तो आज के इस वीडियो में आ-, आप लोगों को origin, geographical distribution, economic importance, soil and climb sorry climate requirement आप लोगों को पढ़ाऊंगा। अगले पार्ट में दोस्तों soil and variety, culture practices and yield of kharif crop रहेगा। तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले इसका ऑरिजिन देख लेते हैं rice. सबसे पहले दोस्तों देखेंगे खरीफ क्रॉप होता क्या है। तो खरीफ क्रॉप किसे कहते हैं? जून जुलाई में बोते हैं और अक्टूबर के आसपास काट ले तो इसी को दोस्तों खरीफ क्रॉप कहेंगे। ऐसी फसल जिन्हें जून जुलाई में बोते हैं, जून जुलाई में बोते हैं और अक्टूबर के आसपास काट लेते हैं, अक्टूबर के आसपास काटते हैं तो दोस्तों उसी को खरीफ क्रॉप कहते हैं। ये जो क्रॉप होती है इनको अधिक तापमान एवं आर्द्रता तथा पकते समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। जैसे दोस्तों हो गया धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, अरहर। तो दोस्तों इन सभी को अधिक तापमान एवं आर्द्रता तथा पकते समय दोस्तों जो है शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। आगे चलते देखते हैं rice. rice के बारे में देखते हैं, सॉरी दोस्तों, rice rice में पहले देखेंगे इसका ओरिजिन, ओरिजिन कि इसका उत्पादन कैसे हुआ। तो दोस्तों जो चावल है इसकी खोज कैसे हुई, उत्पत्ति कैसे हुई चावल की। चावल दोस्तों एशिया की पहली खेती वाली फसल मानी जाती है। चावल को एशिया की पहली खेती वाली फसल माना जाता है। दोस्तों मैं लेक्चर के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा, यदि अच्छा लगेगा तो बताइएगा, नहीं तो फिर आगे मैं आप लोगों को पीडीएफ के माध्यम से समझाऊंगा। लेकिन इसका पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। पीडीएफ बनाया गया है, लेकिन मैं आप लोगों को लेक्चर के माध्यम से समझाऊंगा।
चावल जो है दोस्तों उसको एशिया का पहली खेती वाली फसल माना जाता है। अब चावल की खोज हुई कैसे, इसको इसको जानेंगे। चीन में दोस्तों जो चावल को सुरक्षित बचा के रखा गया था, संरक्षित करके रखा गया था चावल के दाने को, उसको दोस्तों जब उसके ऊपर रिसर्च किया गया तो वह लगभग तीन हज़ार साल पुराना पाया गया, तीन हज़ार ईसा पूर्व पहले का पाया गया। जो दोस्तों हस्तिनापुर पहले भारत में था, हस्तिनापुर में खुदाई दौरान पाया गया था। धान का जो दाना था दोस्तों लगभग सौ से सॉरी एक हज़ार से सात सौ पचास ईसा पूर्व दुनिया में सबसे पुराने नमूने के रूप में जाना जाता है। जो दोस्तों चावल का दाना था वह दुनिया में सबसे पुराने नमूने के रूप में जाना जाता है। इसको दोस्तों सन उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में वीवी लो दोस्तों एक वैज्ञानिक थे वीवी लो, इन्होंने दोस्तों यह निष्कर्ष निकाला कि दक्षिण पश्चिम हिमालय में जो विभिन्न प्रकार के किस्म और उत्पत्ति को संभावित करने का केंद्र मान लिया इन्होंने। वीवी लो ने दोस्तों बताया कि दक्षिण पश्चिम हिमालय में विभिन्न प्रकार की और किस्में हैं। मतलब दोस्तों जब ये हस्तिनापुर में पाया गया तो उन्होंने बताया कि दक्षिण पश्चिम हिमालय में विभिन्न प्रकार की चावल की और किस्में हैं, जो उत्पत्ति का संभावित केंद्र मानकर उसे उत्पत्ति का संभावित केंद्र बना दिया। इस प्रकार इन सभी पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर भारत को चावल का केंद्र माना जाता है। भारत और ब्राजील को चावल का केंद्र माना जाता है दोस्तों, भारत और ब्राजील। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ओरिजिन समझ में आया होगा। इसके बाद देखते हैं इसका एरिया डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ, क्षेत्र और वितरण क्या है। तो दुनिया में चावल उगाने वाला महत्वपूर्ण देश है दोस्तों भारत, चीन, बांग्लादेश, कोरिया। दोस्तों ये सब चावल उगाने वाला दुनिया में महत्वपूर्ण देश है। और भी है दोस्तों, तो सभी का नाम नहीं लूँगा ना। तो चावल उगाने वाले देशों में भारत का दोस्तों क्षेत्र जो सबसे अधिक होता है, भारत का क्षेत्रफल सबसे अधिक है, लगभग इकतालीस दशमलव बानवे, इकतालीस दशमलव बानवे मिलियन हेक्टेयर दोस्तों दो हज़ार दस ग्यारह में मापा गया था, दो हज़ार दस और ग्यारह में मापा गया था। जिसके बाद चीन और बांग्लादेश का स्थान आता है। जिसके बाद दोस्तों चीन और बांग्लादेश, इसके बाद इंडोनेशिया, उसके बाद जापान, दोस्तों ऐसे सभी लोग आते रहते हैं। भारत चीन के बाद चीन का दोस्तों औसत अधिकतम चावल उत्पादन लगभग दोस्तों 2010-11 में 131 मिलियन टन था, 131 मिलियन टन। उसी के बाद दूसरे नंबर पे भारत का लगभग नवासी दशमलव नौ मिलियन टन धान था, जो कि दूसरे स्थान पर था। भारत में लगभग सभी राज्यों में चावल उगाया जाता है। भारत में लगभग सभी राज्यों में चावल उगाया जाता है, जिसमें जिसमें दोस्तों केरल, आंध्र प्रदेश, केरल, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, पंजाब, मध्य प्रदेश आदि अग्रणी राज्य हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों इन सभी में पश्चिम बंगाल और पंजाब में सबसे अधिक चावल का उत्पादन होता है। चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल और पंजाब। पश्चिम बंगाल और पंजाब में सबसे अधिक चावल का उत्पादन होता है। 2010-11 में पंजाब राज्य में प्रति हेक्टेयर जो औसत चावल की उपज है वह चालीस चार हज़ार चौदह किग्रा प्रति हेक्टेयर मापी गई थी दोस्तों। चार हज़ार चौदह किग्रा प्रति हेक्टेयर मापी जाती, मापी गई थी। अब आगे चलते हैं दोस्तों, देखते हैं इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस ऑफ rice. चावल का इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस क्या है। पहला पॉइंट दोस्तों, चावल जो है दुनिया का साठ प्रतिशत आबादी वाला मुख्य भोजन है। दोस्तों साठ प्रतिशत लोग दुनिया में चावल को ही अपना मुख्य भोजन मानते हैं, क्योंकि दोस्तों वो गरीब लोग होते हैं। अगला पॉइंट है, दुनिया में उगाए जाने वाले सभी चावल का उत्पादन एवं खपत दोस्तों एशिया में होता है, लगभग नब्बे प्रतिशत। एशिया में दोस्तों लगभग नब्बे प्रतिशत चावल का उत्पादन होता है और खपत भी होता है दोस्तों। चावल की खेती दोस्तों दस हजार साल पुरानी मानी जाती है, दस हजार साल। चावल की खेती दस हजार साल पुरानी मानी जाती है। और चावल का उपयोग मजदूरी और किराए का भुगतान करने के लिए किया जाता है। जैसे दोस्तों कहने का मतलब है कोई आपके घर पे काम किया तो आपने उसको मजदूरी के बदले चावल दे दिया, और दोस्तों उसी को दोस्तों बताया गया यहाँ पर। अगला पॉइंट है, यह गरीबों के लिए ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। दोस्तों जो गरीब लोग होते हैं जिनके पास खाने के लिए नहीं है दोस्तों, वो लोग चावल का थोड़ा सा उत्पादन कर लेते हैं दोस्तों, उन्हीं उनके लिए चावल दोस्तों ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। चावल को खाकर ही वो लोग जीवित रहते हैं दोस्तों।
अगला पॉइंट है, चावल लगभग 250 मिलियन एशियाई क्षेत्रों में उगाया जाता है। चावल लगभग 250 मिलियन एशियाई क्षेत्रों में उगाया जाता है। दोस्तों हम लोगों को चावल के बारे में सब कुछ पढ़ना है विस्तार से, तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। अब आगे चलते हैं, देखते हैं दोस्तों चावल को जलवायु कैसी चाहिए। जलवायु, चावल को किस प्रकार की जलवायु चाहिए दोस्तों? तो भारत में चावल का व्यापक रूप से भिन्न परिस्थितियों में उगाया जा सकता है दोस्तों, अलग अलग परिस्थिति में उगाया जा सकता है। भारत में चावल की खेती आठ से तीन सौ पचास यन अक्षांश पर, अक्षांश से और समुद्र तल से तीन हजार मीटर तक की ऊंचाई तक फैली है दोस्तों। मतलब दोस्तों जो चावल का उत्पादन है वह आठ से तीन सौ पचास यन अक्षांश पर और समुद्र तल से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई तक चावल की जो उत्पादन खेती है वो फैली हुई है। यहाँ पर कहने का मतलब यह है, चावल की फसल को गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। जैसा कि मैंने दोस्तों आप लोग पहले ही बताया खरीफ क्रॉप में कि इस इस फसल को गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। तो चावल को चावल को चावल की फसल को गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह उन क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है जहाँ पर आर्द्रता लंबे समय तक धूप और पानी की सुनिश्चित आपूर्ति होती है। फसल जोतते समय दोस्तों, फसल जोतते समय वृद्धि के लिए तापमान की तुलना में अधिक तापमान की आवश्यकता होती है दोस्तों चावल को। पुष्पन के लिए चावल को तापमान की आवश्यकता छब्बीस दशमलव पाँच से उनतीस दशमलव पाँच जीरो डिग्री सेल्सियस चाहिए। और पकने के लिए दोस्तों चावल को बीस से बीस से दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान होना चाहिए दोस्तों, तभी चावल पकेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को जितना मैंने बताया उतना समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसका पार्ट टू यदि आप लोगों को जल्द से जल्द चाहिए तो आप लोग नेक्स्ट वीडियो कमेंट में लिख दीजिएगा। धन्यवाद। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं।